दोस्तों, आपने राजा और रानी की कहानी तो सुनी होगी, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे राजा और रानी के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा। और ये कोई इंसान नहीं है बल्कि आपका मन पसंदीदा फल है जिसको आप अनानास यानी कि pineapple के नाम से जानते हो। दोस्तों, ये दो तरह का होता है, एक राजा और एक रानी। अनानास की खेती ब्राज़ील से शुरू हुई थी और ये धीरे धीरे दुनिया के अन्य भागों में फैल गई। पंद्रह सौ पचास ईस्वी में पुर्तगालियों द्वारा अनानास की खेती भारत में शुरू की गई थी। अनानास एक ऐसा फल है जिसका उपयोग खाने और जूस में किया जाता है। इसके अलावा अनानास से नई नई तरह की डिश तैयार की जाती है, जैसे कि केक, स्नैक्स, ग्रिल्ड स्नैक्स और मॉकटेल। अनानास कई औषधीय गुणों से भरपूर है। अनानास का सेवन एक फल समझकर नहीं करना चाहिए, अपितु एक औषधि समझकर करना चाहिए, क्योंकि ये शरीर के भीतरी बीमारियों को बाहर निकालता है। यह शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाने और शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का काम करता है। अनानास में कैलोरीन की भरपूर मात्रा होती है। ये उच्च एंटीऑक्सीडेंट का स्रोत है। वह इसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इससे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और साधारण ठंड से भी सुरक्षा मिलती है। दोस्तों, भारत में सबसे ज़्यादा अनानास असम, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, मेघालय, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, केरल और बिहार में उगाया जाता है। वर्तमान में भारत पंद्रह पॉइंट तीन टन हेक्टेयर की उत्पादकता के साथ एक पॉइंट तिरपन मिलियन टन अनानास का उत्पादन करता है। अनानास भारत के अलावा कई देशों में भी उगाया जाता है, जिनमें Philippines, Thailand, Indonesia, Malaysia, Kenya और चीन भी शामिल हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।